हेलो दोस्तों, मैं Sagar कुमार आप सभी का जो है Exam BABA यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज मैं आप सभी के साथ पॉलिटी का जो है महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करूंगा। इसका प्रथम जो है लेक्चर वीडियो अपलोड कर दिया गया है, यदि आप उसे नहीं देखें तो वहां जाकर जो है देख सकते हैं। उसमें हम लोग सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का जो रेगुलेटिंग एक्ट था उसके बारे में चर्चा किया था। आज मैं आप सभी के साथ भारतीय संवैधानिक विकास के जो है यह सत्रह सौ चौरासी ईस्वी का जो है pits India act के बारे में डिस्कस करूंगा। Pitt's India act क्या है और इसे क्यों pits India act के हम लोग जो है नाम देते हैं। देखिए, सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट लागू हुआ था, जो पिछले वीडियो में आप सभी को जो है बता चुका हूँ। वह लगभग ग्यारह वर्षों तक चला। बीच में जो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में जो भी कमियां थी उसे दूर करने के लिए, उसकी कमी को दिखाने के लिए एक्ट ऑफ सेटलमेंट एक्ट सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में आया था। उसके तहत सुझाव दिया गया, यह बताया गया कि क्या-क्या कमी थी। जो भी कमी थी मैं इसके पहले वाले वीडियो में डिस्कस आपके साथ कर चुका हूं, आप वहां जाकर देख सकते हैं। जनवरी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, कब? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में इंग्लैंड के नए प्रधानमंत्री बनते हैं, वह पीट होते हैं, ठीक है। वो अपना सुझाव प्रस्तुत किया। पीट ने अपना क्या किया, सुझाव प्रस्तुत किया। क्या? तो सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट में जो कमी थी उसको उनके सामने रखा गया कि जैसे मान लीजिए गवर्नर जनरल के जो है अधिकार क्षेत्र के बारे में वर्णन नहीं किया गया था, आपको जो है कलकत्ता उच्च न्यायालय की जो स्थापना सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी उसके बारे में कोई डिस्कस नहीं किया गया था। तो जितने भी कमी थी उसको जो है सामने रखा गया और उस पर जो है पीट ने क्या किया, अपना जो है सुझाव प्रस्तुत किया। इसी आधार पर सत्रह सौ चौरासी का जो अधिनियम बना, जिसे हम लोग pits India act के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछे कि pits India act कब लागू हुआ, तो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। इसको pits India act क्यों कहते हैं, तो क्योंकि इस विधेयक को जो है इंग्लैंड के प्रधानमंत्री पीट ने प्रस्तुत किया था, इसीलिए इस विधेयक का नाम क्या है, पीट का इंडिया एक्ट से नाम से जो है जाना जाता है। इस अधिनियम के तहत किस यानी pits India act के तहत ब्रिटेन में एक नियंत्रण बोर्ड की स्थापना की गई। ब्रिटेन में एक नियंत्रण बोर्ड की स्थापना किस एक्ट के तहत की गई, तो सत्रह सौ चौरासी का जो है pits India act के तहत। सभी असैनिक, सैनिक तथा राजस्व संबंधित मामलों का नियंत्रण बोर्ड के अधीन कर दिया गया। व्यापार पर कंपनी का एकाधिकार पहले की तरह कायम रहा। अर्थात ध्यान देंगे यहाँ पर असैनिक, सैनिक और राजस्व संबंधित जो भी मामला था वह आपको समझिए कि किसके अधीन कर दिया गया, तो नियंत्रण बोर्ड के अधीन कर दिया गया। और जो व्यापार का काम था, व्यापार करने का जो काम था, एकाधिकार था, वो कंपनी के अधीन कर दिया गया। कंपनी अपने अधिकारियों को नियुक्त कर सकती थी और उसे पदच्युत यानी हटा भी सकती थी। ध्यान देंगे, अर्थात यहाँ से दोहरा प्रशासन शुरू हो सकता है। तो क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है कि भारत में दोहरे प्रशासन का प्रारंभ किस एक्ट के तहत हुआ, तो pits India act के तहत हुआ। कब हुआ? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी। ध्यान देंगे दोस्तों, इसे कैसे याद रखेंगे, तो सत्रह सौ चौरासी ध्यान देंगे, यानी दोहरे प्रशासन, तो यहाँ चार दुना आठ, यानी चार के दुगुना क्या होता है, आठ होता है, इसलिए इस सत्रह सौ चौरासी के तहत क्या हुआ, दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ। क्या था दोहरे प्रशासन, ध्यान देंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बनाया गया, जिसका काम क्या था, तो व्यापारिक मामलों को देखना था। यानी व्यापारिक मामलों को कौन देखता था, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर होता था जो राजनीतिक मामलों को देखता था। यानी ध्यान देंगे, याद रखने के लिए आप शॉर्ट तरीके अपना सकते हैं, जैसे कुछ भी कीजिए लेकिन कंट्रोल कहाँ से होता है, राजनीतिक पार्टी के द्वारा ही होता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि राजनीतिक मामला को जो कंट्रोल करता था वो कौन था, बोर्ड ऑफ कंट्रोलर था। और व्यापारिक मामला कौन देखता था, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। बहुत ही भी, भी यह क्वेश्चन यहाँ से एकदम पूछना ही है, क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछता है। उसके बाद सत्रह सौ चौरासी के एक्ट के तहत क्या हुआ था, भारत में नियुक्त जितने भी अंग्रेजी अधिकारी थे उस पर जो मुकदमा चलाना था उसके लिए इंग्लैंड में एक कोर्ट की स्थापना की गई। यानी भारत में जो नियुक्त अंग्रेजी अधिकारी थे उस पर मुकदमा चलाना था तो उसके लिए कहाँ पर कोर्ट की स्थापना की गई, इंग्लैंड में। भारत का प्रशासन गवर्नर जनरल तथा उसकी परिषद के हाथों में दे दिया गया। यानी भारत का जो प्रशासन था उसके अधीन कर दिया गया, गवर्नर जनरल के जो है हाथ में दे दिया गया। अब ध्यान देंगे सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट बना था उसमें जो है हम लोग पढ़े होंगे कि गवर्नर जनरल का जो परिषद होता था उसमें चार सदस्य होते थे, लेकिन अब यहाँ पर सदस्य की संख्या घटा दी गई, यानी कितना कर दी गई, तीन कर दी गई। अब क्वेश्चन पूछे कि किस एक्ट के तहत, किस अधिनियम के तहत जो है गवर्नर जनरल के परिषद की संख्या चार से घटाकर तीन कर दी गई, तो आप कह सकते हैं pits India act सत्रह सौ चौरासी ईस्वी। मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी को गवर्नर जनरल के अधीन पूरी तरह कर दिया गया। यानी सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का यही तो कमी था, लगभग कमियों में से एक था यह कि गवर्नर जनरल के जो है जो भी अधिकार थे उसको बंटवारा नहीं किया गया था, कितना क्षेत्र में जो इसका अधिकार है। अब क्या कर दिया गया तो वह पूरा तरह से यानी मुंबई प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी को जो है पूर्ण रूप से गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। गवर्नर जनरल को भारत स्थित सभी ब्रिटिश सेना, यानी भारत में जो भी कंपनी की सेना हो या ब्रिटिश सरकार की सेना हो, उसका मुख्य सेनापति कौन होता था जी, तो गवर्नर जनरल होता था। क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारत में जो कंपनी का सेना थे और ब्रिटिश सरकार की जो सेना थी इसका सेनापति कौन होता था भारत में, तो गवर्नर जनरल होता था। गवर्नर जनरल को जो है देसी राजाओं से युद्ध तथा संधि से पूर्व कंपनी के डायरेक्टर से स्वीकृति लेना आवश्यक कर दिया गया। यानी यदि आप यहाँ के देसी राजाओं से यानी राजा से यदि संधि करते हैं या युद्ध करते हैं तो सबसे पहले आपको किसको ऑर्डर लेना होता था, तो डायरेक्टर से जो है स्वीकृति लेना था। इस अधिनियम के लागू किए जाने के बाद सत्रह सौ छियासी ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस गवर्नर जनरल, ध्यान देंगे यहाँ पर मैंने लॉर्ड कॉर्नवालिस की चर्चा इसलिए किया है कि इसके बाद वाला जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें अधिकतर बात जो है संबंधित होगी, यानी सिविल सर्विस से, ऐसी प्रकार, इस प्रकार से बहुत से ऐसी योजना है, कार्य है जो कॉर्नवालिस ने किया। अब देखिए ध्यान दीजिए, खूब बढ़िया समझिएगा। सत्रह सौ चौरासी के तहत pits India act के तहत यह बनाया गया कि अब हम किसी भी कंपनी के जो है माने किसी भी दूसरे क्षेत्र पर अधिकार नहीं करेंगे, लेकिन ठीक उसका उल्टा होता है। जब सत्रह सौ छियासी ईस्वी में कॉर्नवालिस जो है गवर्नर जनरल बनता है तो वह टीपू सुल्तान के साथ युद्ध करता है और वहाँ जो है मैसूर को मिलाया जाता है। तो यह था सत्रह सौ चौरासी का pits India act. इसका महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन था वहीं दोहरा प्रशासन, यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोलर राजनीतिक मामला के लिए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है व्यापारिक मामला के लिए। अब आएंगे एक और अधिनियम है सत्रह सौ तिरानवे का अधिनियम, ठीक है, याद रखिएगा सत्रह सौ तिरानवे का जो है चार्टर अधिनियम क्या कहता है, तो गवर्नर जनरल तथा परिषद के सदस्यों की योग्यता के लिए सदस्य को कम से कम बारह वर्ष तक भारत में रहने का अनुभव आवश्यक कर देगा। यानी जो भी गवर्नर जनरल होगा या गवर्नर जनरल के परिषद के सदस्य होगा उसको कम से कम भारत में बारह वर्ष के रहने का अनुभव प्राप्त होना चाहिए। इसके द्वारा ही नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों को वेतन आदि को भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई। भी यही क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछे कि कर्मचारी जो भी यहाँ पर काम कर रहे थे नियंत्रण बोर्ड की जो भी व्यक्ति थे उसको वेतन कहाँ से दिया जाए, तो यह निर्धारण किया गया भाई उसको वेतन भी दिया जाएगा तो कहाँ से देगा, भारतीय जो है राजस्व से दिया जाएगा। यह व्यवस्था कब तक काम रही, उन्नीस सौ उन्नीस तक। तो मुझे यह पूर्ण विश्वास है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप इसको जो है नोट कर लीजिए और अधिक से अधिक जो है क्या कीजिए इस वीडियो को शेयर कीजिए। यदि आप चाहते हैं कि इसी तरह से जो है तैयारी करें पूर्ण रूप से और आप पढ़ें तो हमारे Exam BABA YouTube YouTube channel को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मैं इससे संबंधित यानी संवैधानिक विकास का जो है नेक्स्ट अधिनियम के बारे में नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा। Thank you.